एलजी से होने वाली skin disease 1. अटकेरिया इसे hives कहते हैं इसमें skin पर लाल, खुजलीदार, wheels के समान उब्रे हुए चकते बनते हैं. 2. एक जिमा इसे atopic dermatitis कहते हैं इसमें skin dry, itchy, पपड़ीदार हो जाती है. 3. contact dermatitis इसमें allergy से संपर्क वाली जगह पर skin पर लाल, खुजलीदार रैशस बनते हैं. 4. अंजियोडीमा में skin में दर्द रहित सूजन आती है. ओचो इम्यून प्रोबलम से होने वाली skin disease 1. पैमफीगस इसमें skin पर फ्लूड से भरे हुए ब्लिस्टर, अर्थात फफोले बन जाते हैं. 2. सोराइसिस इसमें skin पर सफेद, चांदी जैसे पपड़ीदार प्लेक बनते हैं. जिसमें खुजली होती है. 3. विटिलिगो इसे लियोकोडमा भी कहते हैं इसमें सफेद पैचेज बनते हैं. 4. लुपस इसमें लाल, पपड़ीदार रैशस बनते हैं. 5. लीचन प्लेनस इसमें skin पर परपल, खुजलीदार, चप्टे उभार बनते हैं. 6. स्क्लेरोडमा इसमें skin पतली वर टाइट हो जाती हैं. 7. एलोपैसिया एरियेटा इसमें बाल ज़ड जाते हैं. वाइरस से होने वाली skin disease 1. हरपीस सिंपलेक्स इसमें होठो पर वजन्नांगों पर दर्दयुक्त घाव या ब्लिस्टर बनते हैं. 2. हरपीस जोस्टर इसे शिंगल्स भी कहते हैं इसमें skin पर एक स्ट्रिप के रूप में painful रैशेज बनते हैं. 3. वाट ये HPV वाइरस से होती है इसमें दर्दरहित मोटी skin में growth हो जाती है. 4. मोलूस्क्स कंटेजियोसम इसमें लाल, खुजलीदार, दर्दरहित छोटे उभार बनते हैं. 5. बेक्टेरिया से होने वाली skin disease 1. इंपेटेगो इसमें नाख तथा मुह पर लाल घाव बनाते हैं जो बाद में yellow crust में बदल जाते हैं. 6. इसमें skin में गर्म, लाल सूजन हो जाती है. 7. पेरासाइट के इंफेक्शन से होने वाली skin disease 1. स्कैबीस यह इच माइट से होती है इसमें skin पर छोटे छोटे लाल दाने निकलते हैं वो तेज खुजली होती है. 2. पेडिक्यूलोसस यह लाइस अर्थात जुए पढ़ना है. रिंग्वम यह फंगस के इंफेक्शन से होता है इसमें skin पर खुजलीदार गोल लाल रैशस बनते हैं जिसमें बाद में पपड़ी निकलती है. एकने इसे एकने वलगेरिस कहते हैं ये एंडरोजन हॉमोन की अधिक्ता से होता है इसमें. स्किन पर खास करके चेहरे पर पीठ पर पस युक्त मुहासे बनते हैं. नर्सिग से जुड़े टोपिक के वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करे धन्यवाद.